अस्सलामुअलैकुम। विर्चुअल यूनिवर्सिटी के midterm exams की datesheet लेट बनाने का क्या नुकसान है और आपको कितना फ़ाइन पे करना पड़ेगा और Introduction to E-Learning जो है क्या उसका एग्ज़ाम होगा और किन लोगों का होगा, तो ये तमाम डिटेल्स आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। स्टूडेंट सर्विसेज में आप जाएं और अपनी जो datesheet का लिंक है आपका ओपन हुआ है उस पर क्लिक करें। जी, तो datesheet का लिंक ओपन हो गया है। देखें जी, आपको यहाँ पर schedule of late sign up fees के बारे में बताया गया है कि ऐसे स्टूडेंट्स जो कि थ्री जैन तक अपनी जो है वो datesheet नहीं बनाएंगे, उसके बाद में उनको लेट फीस फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करनी पड़ेगी, ठीक है। और जो ओवरसीज़ स्टूडेंट्स हैं उनको ट्वेंटी डॉलर जो कि किन लोगों को पे करनी पड़ेगी जो फोर जैन से लेके सिक्स जैन तक अपनी datesheet बनाएंगे। तो आपको थ्री जैन तक आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आप अपनी datesheet बना सकते हैं। तीन जनवरी तक आप अपनी datesheet ईजिली बना सकते हैं। और जो लोग लेट बनाएंगे चार से लेके छः तक बनाएंगे उनको पाँच सौ रुपये पे करना पड़ेगा। और जो डबल फीस पे करनी पड़ेगी ऐसे स्टूडेंट्स को जो सात जनवरी से आठ जनवरी के दरमियान अपनी datesheet बनाएंगे, मतलब हज़ार रुपये पे करना पड़ेगा, ठीक है। पर यहाँ पे एक्चुअली यूनिवर्सिटी में होता क्या है कि यहाँ पे फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाला रूल है, पहले आए पहले पाएँ। अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी datesheet अपने अकॉर्डिंग बनाएं तो आपको यही चाहिए कि आप एज़ अर्ली एज़ पॉसिबल अपनी datesheet को बना लें, जो कि मैंने आपको पिछली वीडियो में डिटेल बताई है कि आपने किस तरह बनानी है। सेकंड क्वेश्चन ये था कि क्या Introduction to E-Learning का एग्ज़ाम होगा, तो जी नहीं, किसी भी स्टूडेंट का Introduction to E-Learning का सब्जेक्ट जो है वो एग्ज़ाम नहीं होगा, ठीक है। जब जैसे ही datesheet ओपन हुई है तो बहुत से स्टूडेंट्स की जो वो आपकी उसमें आ रहा था स्टडी स्कीम में कि आपने Introduction to E-Learning का पेपर भी आपने सिलेक्ट करना है। काफ़ी स्टूडेंट्स ने जब कर लिया तो उसके कुछ देर बाद जब उन्होंने अपनी datesheet को देखा तो वो वहाँ से निकल चुका था, ठीक है। तो वो मतलब आपका उसका एग्ज़ाम नहीं होगा। आपको बस यही करना है कि ट्वेंटी फाइव दिसंबर मतलब आज तक आपको अपना ये सब्जेक्ट क्लियर कर लेना है, ठीक है। इसको आपने सारे जो इसके लेक्चर्स हैं वो आपने पढ़ लेने हैं और इसको कंप्लीट कर लेना है। इसका एग्ज़ाम आपका नहीं होगा, आपको वन क्रेडिट और दे दिया जाएगा और ये फाइनल में आपका इंक्लूड होगा। उम्मीद है आपको वीडियो समझ आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।